हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। Class 10th mathematics exercise 12.3 question number 8 NCERT बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, figure depicts a racing track whose left and right ends are semi circle. ये देख रहे हैं, ये जो पोर्शन है वो सेमी सर्कल टाइप का बना हुआ है। The distance between the two inner parallel lines, ये जो इनर पैरेलल लाइन्स है इनके बीच की जो डिस्टेंस है ना वो 60 मीटर है। मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो 60 मीटर है। And they are each 106 metre long, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लेंथ है वो 106 मीटर है। If the tracks in 10 metre wide, ये जो ट्रैक्स है ना ये 10 मीटर वाइड है, ठीक है, चौड़ी है। The distance around the track along its inner side, इसकी इनर साइड की जो डिस्टेंस टोटल वो आपको पता करनी है। और उसके साथ साथ the area of the track, ये जो आपको ठीक है दिख रहा है ना कलरफुल एरिया, वो आपको बताना है कि वो कितनी होगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले चीज़ तो बेटा हमें क्या दे रखा है, यहाँ लिख देंगे गिवन करके, ठीक है ना। सर्कुलर रीजन बोल रखा है, तो ये देखो ये जो डिस पार्ट है ये आपको 60 मीटर दे रखा है। ये पार्ट आपको कितना दे रखा है, 60 मीटर दे रखा है। देयरफॉर छोटा वाला जो रेडियस हो जाएगा वो 30 मीटर हो जाएगा, क्योंकि वो डायमीटर है, डायमीटर का हाफ आपका क्या होता है, रेडियस होता है। ओके, और ये जो विथ है, ये विथ कितनी है, 10 मीटर है। सो बच्चों अगर इस यहाँ से लेकर ये हमारा रेडियस हुआ ना, यहाँ से लेकर ये छोटा वाला रेडियस हुआ, इसमें अगर ये विथ ऐड कर दोगे तो ये बड़ा वाला ये जो सेमी सर्कल दिख रहा है ना उसका रेडियस हमें मिल जाएगा। तो बड़ा वाला अगर आपको रेडियस चाहिए तो मुझे 30 में कितना ऐड करना पड़ेगा, 10 मीटर विथ ऐड करनी पड़ेगी, फिर वो हो जाएगा 40 मीटर। ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो रेसिंग ट्रैक की जो इनर डिस्टेंस है, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना है, 106 मीटर, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक भी कितना है, 106 मीटर, ठीक है। बस ये वाला सेमी सर्कुलर रीजन निकाल लो, ये वाला निकालो और उसमें ऐड कर दो, फिर बात बन जाएगी। ठीक, तो पहले वाले पार्ट में आ जाते हैं। पहले पार्ट में क्या है, the distance around the track along its inner edge, ठीक है, प्रॉपर वे में पूरा लिखना है। तो वो क्या हो जाएगा, 106 प्लस 106, हाँ डायरेक्टली ये वाला और ये वाला तो हमने ऐड कर दिया, और ये वाला पोर्शन है और ये वाला पोर्शन क्या है, सरकमफ्रेंस है छोटे वाले सेमी सर्कुलर का, तो दो बार है तो 2 क्या हो जाएगा, सरकमफ्रेंस, 2 सरकमफ्रेंस, of small semi circle, ऐसे लिख दो सिंपल लैंग्वेज में, small semi circular region, semi circle लिख दो, ठीक है। तो 106 106 212 हो जाएगा, ठीक है। और सरकमफ्रेंस है ना, सेमी सर्कल का सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है पाई आर, तो ये पाई आर हमने रख दिया, ठीक है। तो पाई की वैल्यू कुछ दे नहीं रखी है क्या हमें, कुछ दे नहीं रखा है, तो 22/7 यूज़ करना है, ठीक है। और रेडियस हमारा स्मॉल वाला लेना है, स्मॉल वाला रेडियस कितना 30 है, ठीक है, ये आ जाएगा। अब आपको सॉल्व करना है, ऊपर क्या आ जाएगा यहाँ से 212, 22 दूनी 44, 44 है ना, 44 को हमें मल्टीप्लाई कर देना है 30 से, तो कितना हो जाएगा 132, पीछे 0 अपॉन में 7, एलसीएम ले लो 7, इसके बाद में कुछ नहीं तो 1, 7 की मल्टीप्लाई करनी है 212 से, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा 1484 और ये 1320, ऊपर ऐड कर दो, ठीक है। ऐड कितना करना है 1320 प्रॉपर। ऐड जब करेंगे तो ये आ जाएगा 11708 अपॉन में 7, ठीक। तो ये हमारा आंसर आ गया इतना मीटर, पहले वाले पार्ट का आंसर। कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं होगी, सिंपल कैलकुलेशन किया है, ठीक है। अब आ जाओ सेकंड वाले पार्ट में। सेकंड वाले पार्ट में हमें क्या निकालना, the area of the track. देखो अब एरिया जब निकालोगे तो देखो ऊपर से ये वाला क्या है, रेक्टेंगल है, यहाँ से इतना और यहाँ से इतना, ये तो रेक्टेंगल हुआ, ठीक। और ये वाला पोर्शन अगर आपको निकालना है यहाँ से, क्योंकि इधर जितना उधर भी उतना ही है, है ना। अगर ये वाला पोर्शन आपको निकालना है तो आपको बड़े सेमी सर्कल में से छोटा वाला सेमी सर्कल जब आप माइनस करोगे ग्रीन वाला पार्ट, तो ही आपका ये बचेगा, ठीक। कोई दिक्कत, कोई परेशानी यहाँ तक समझने में नहीं होगी। अब सेकंड वाले पार्ट में हम आ रहे हैं, कहीं पे भी थोड़ा सा भी डाउट हो तो बच्चों वीडियो को एक बार दोबारा देखें, ठीक है। सेकंड वाले पार्ट में क्या है, area of the track. So simple language में हम लिख देंगे area of two rectangle, area of two rectangle plus area of two semi circular रीजन। ठीक है, ये तो क्या होता है लेंथ इनटू ब्रेथ फॉर्मूला ये होता है। और ये क्या होगा बेटा, पाई आर स्क्वायर अपॉन 2, और इसका आ जाएगा pi r square upon 2। 2 है क्या ना, तो 2 इधर आ जाएगा, इसके अपॉन में 2, इसके अपॉन में 2, तो इस 2 से ये 2 कैंसिल हो जाएगा, है ना। लेंथ हमारे पास है कितना, लेंथ हमारे पास है 106 और ब्रेथ हमारे पास है 10। ठीक है, 2 ये अपॉन में 2 जो था वो कॉमन निकाल देंगे, पाई पाई भी कॉमन निकाल लो, अंदर r square, capital R, capital R हमारे पास है 440 का स्क्वायर, स्मॉल are हमारे पास है 30 का स्क्वायर। 2 से 2 कैंसिल, तो ये आ जाएगा 212, पीछे से 0, पाई की वैल्यू 22/7, ये 1600 और ये आ जाएगा 900। ठीक है, 2120 22/7 माइनस करोगे तो 700 बचेगा, 7 1 7 0, तो 2120 प्लस पीछे से 00 ऐड कर देंगे तो 2 0 2 1 3 2 2 4, इतना मीटर स्क्वायर। ये आ जाएगा सेकंड वाले पार्ट का आंसर। ठीक है बच्चों, कहीं पे भी थोड़ा सा भी डाउट या दिक्कत लगे तो वीडियो को एक बार दोबारा देखें। जिस साल मैंने बोर्ड एग्जाम दिया था बच्चों, ये क्वेश्चन मेरे टाइम में आया था, इतना सिंपल सा क्वेश्चन। ठीक है, तो प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।